परम पूज्य गुरुदेव जी, अर्चनीय वंदनीय मुद मंगलमय संत समाज, सत्संग प्रेमी सज्जनों, माताओं, बहनों, सदगुरु कबीर साहब का एक भजन है आप सबके बीच में प्रस्तुत है। अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, दहिया बुढ़ानी हो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी। चेतत चेतत उमर बीत गए, चेतत चेतत उमर बीत गए, उमर बीत गए, उमर बीत गए, चेतत चेतत उमर बीत गए। पंथी चकित भय रहिया भुलाने, अब नर चेतो दहिया बुढ़ाने, अब नर चेतो दहिया बुढ़ाने। अब नर चेतो दहिया बुढ़ाने। हड़वा झुराए गयो चमवा सुखाए गयो, हड़वा झुराए गयो चमवा सुखाए गयो, और नैना सुखाए गए बह लगे पानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, दहिया बुढ़ानी ओ दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी। टूटही खाट दुअरवा पर सेवै, टूटही खाट दुअरवा पर सेवै, मांगे दूध मिले नहीं पानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो दहिया बुढ़ानी। कहाँ है कबीर सुनो भाई साधो, कहाँ है कबीर सुनो भाई साधो, सुनो भाई साधो, सुनो भाई साधो, कहाँ है कबीर सुनो भाई साधो। जिभिया ऐठ गए आवे नहीं बानी, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी। देहिया बुढ़ानी ओ देहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी। बोले सदगुरुदेव की जय।
परम पूज्य श्री साहेब जी, पूजनीय श्री vinay saheb, सम्माननीय भक्त सज्जनों, भक्तिमयी माताओं बहनों, अभी श्री vinay saheb ने सदगुरु कबीर साहेब जी का एक भजन गाया, उसी पर थोड़ी सी कुछ चर्चा करते हैं। सदगुरु कबीर के जो वचन हैं वो एकांत में बैठ करके कविता या गीत के रूप में उन्होंने लिखा नहीं है। उन्होंने जो कुछ भी कहा है समाज को देख करके, समाज की परिस्थितियों और उनकी ज़रूरतों के हिसाब से कहा है, और लिखने से ज़्यादा कहना प्राणवान होता है। और समाज में, संसार में जैसे जैसे दुख आता है, जैसे जैसे जीवन बीतता है, जैसे जैसे उनके जीवन पर घटनाएं घटती हैं, उन सब को सदगुरु कबीर साहब ने छोटी-छोटी बातों को अपनी वाणियों में उकेरा है। ये प्रतिभावान साधक, संत या कवि के पहचान है। देखते तो सब लोग हैं इस संसार को, प्राणी पदार्थों को, प्रकृति के वातावरण को, सब लोग इसी में जीते हैं, रहते हैं, देखते हैं, लेकिन कह पाना, उसको ज्यों का त्यों शब्दशः कह देना और वो कथन प्राणवान बना रहे, बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन कुछ ऐसे महाप्रातिभ होते हैं जो कह देते हैं, वो एकदम जीवंत लगता है। तो साहब कहते हैं, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी। हे भाई, अब तो सावधान हो, देह बूढ़ी हो रही है, ये शरीर निरंतर बूढ़ा हो रहा है। बचपना से जवानी आ गई, जवानी से बुढ़ापा आ गया, आज तक भजन नहीं किए, कब भजन करेंगे, कब अपने को पहचानेंगे? ये दुनिया को देखते देखते, दुनिया की व्यवस्था करते करते, रुपया पैसा कमाते कमाते और घर परिवार शरीर की व्यवस्था करते करते, बाल बच्चों को संभालते संभालते दिन बीत गए, बुढ़ापा आ गया।
अब और क्या बाकी है? कहा गया है कि वो कौन सी चीज़ है जो एक बार आता है फिर जाता नहीं। अब वो कौन सी चीज़ है जो एक बार चला गया फिर वो आता नहीं। जवानी चली गई फिर आती नहीं, और बुढ़ापा आ गया तो फिर जाता नहीं। ये न जाने वाला अचल आसन जमा करके बैठ गया बुढ़ापा, और फिर भी हम आज भजन ना करें तो ये हमारी बहुत बड़ी गाफिली है। भर्तरी जी महाराज ने कहा है, सेत चिकुर तन दसन बिनु बदन भये जेव कूप, अगात सबय शिथिलित भये त्रिसरा तृष्णा तरुण स्वरूप। सेत चिकुर तन दसन बिन, चिकुर माने बाल होता है, तन के बाल, शरीर के बाल सफ़ेद हो गए और मुंह पोपला हो गया। सेत चिकुर तन बदन बिनु और गात सबय शिथिलित भय, पूरा शरीर शिथिल हो गया। लेकिन आज तृष्णा वैसे ही जवान बनी हुई है, तृष्णा तरुण स्वरूप। और सदगुरु कबीर ने भी कहा है इसके लिए तो और खूब कि तन के वृद्ध भय कहा भव बौरे, मनुआ अजहूँ बारो हो, मुख के दांत गए कहा भव बौरे, भीतर दांत लोहे के हो। फिर फिर चना चबाए विषय के, काम क्रोध मद लोभ के हो। ये तृष्णा तरुण बनी रहती है, शरीर बूढ़ा हो जाता है लेकिन ये तृष्णा जवान बनी रहती है। तो क्या इसको बूढ़ा नहीं किया जा सकता? इसको कमज़ोर नहीं किया जा सकता? जो करते हैं वो कर लेते हैं, अगर न किया जाए तो नहीं होती है। शरीर अपने से बूढ़ा हो जाता है, बाल अपने से पक जाते हैं, दांत अपने से झड़ जाते हैं, शरीर और सभी अंग अपने आप ढीले हो जाते हैं, लेकिन ये मन बूढ़ा अपने से नहीं होता है। इच्छाएं अपने से शांत नहीं होती हैं, तृष्णा अपने आप स्ववश नहीं होती हैं। इनको तो साधना के बल से, ज्ञान, वैराग्य, त्याग और संयम के बल से घटाया जाता है और मिटाया जाता है, और मिटाने में ही भलाई है। इसी के लिए सदगुरु कबीर कहते हैं कि अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी, अब तो चेतो, अब तो जगो, ये देह बूढ़ी हो गई है और आजकल में बस महापयान का समय आ जाएगा। इसलिए जाने के पहले अपनी इन इच्छाओं, कामनाओं, वासनाओं को बूढ़ा कर लें। यहीं पर राजा शिखरध्वज की वो कहानी याद आती है। योग वासिष्ठ एक ग्रंथ है जो बहुत मार्मिक है, अध्यात्म की बातें, साधना की बातें उसमें खूब है। उसी में ये एक उपाख्यान आता है।
एक राजा था, उसका नाम था शिखध्वज। उसकी पत्नी थी चुड़ाला नाम की। चुड़ाला भक्तिमती थी, साधना परायण थी, संयमी जीवन जीना चाहती थी। और उसका पति जो राजा था वो देहाभिमानी और बस देह बुद्धि का जीवन जी रहा था। चुड़ाला बारंबार उसको प्रेरित करती कि कुछ भजन में लगो, मन को परमार्थ में लगाओ, परलोक को भी कुछ साधो, और इसी जीवन में कुछ संभव है ज्ञान भक्ति की कमाई करने के लिए तो वो कमाई करो। लेकिन वो ध्यान न देता। बहुत दिन बीत गए, बारंबार वो समय समय से कहती रहती। जब शिखध्वज करीब करीब पचास साठ साल के हो गए और चुड़ाला को कहते बीत गए इतने दिन, तो एक दिन शिखध्वज को आत्मग्लानि हुई कि एक नारी होकर के और मुझे परमार्थ पथ पर चलने के लिए बारंबार प्रेरित करती है और मैं कैसा व्यक्ति हूँ जो ध्यान नहीं देता हूँ। और उन्होंने सब छोड़ छाड़ करके राजपाट जंगल चले चल दिया, चले गए और वहाँ रह कर के दिन बिताने लगे। साल भर बीते। चुड़ाला ने सोचा कि पता लगाऊं उनको शांति मिली कि नहीं। वेश बदल करके एक ब्राह्मण का वेश बना करके गई और पूछती है, राजन शांति मिली? कहते हैं नहीं देव, शांति नहीं मिली। पहचान नहीं पाया कि ये कौन है। उन्होंने कहा नहीं देव, शांति नहीं मिली। इन्होंने इतना ही कहा, त्याग करो। चली आई। उन्होंने सोचा शिखध्वज ने कि मैंने राजपाट छोड़ दिया, घर धन खजाना छोड़ा, दास दासियाँ छोड़ा, जंगल आ गया, अब क्या त्याग करूं। भोजन छोड़ दिया, घास पत्ते या कुछ ऐसे वहाँ के फल फूल थोड़ा मोड़ा खा करके काम चलाने लगे। साल भर बीते। चुड़ाला पुनः गई पूछने, पता लगाने, देव शांति मिली? राजन शांति मिली? उन्होंने कहा नहीं देव, शांति नहीं मिली। इन्होंने वही बात पुनः कहा, त्याग करो। अब क्या त्याग करूं? कपड़ा लत्ता छोड़ दिए, अब नंगे उघार रहने लगे, थोड़ा सा कुछ फल खा करके। फिर साल भर के बाद गई, राजन शांति मिली? नहीं देव, शांति नहीं मिली। त्याग करो। अब क्या त्याग करूं? अब ये शरीर ही है, अब उपवास रह करके ज़्यादा तो चल नहीं सकता, अब इसी शरीर को विसर्जित कर देना है। तो कुएं में कूदने जा रहे थे। चुड़ाला ने हाथ पकड़ लिया, राजन शरीर को त्यागने से शांति नहीं मिलेगी, अहंता ममता का त्याग करो। ये अहंता ममता दुखदाई है, शरीर दुखदाई नहीं है। जिसने अहंकार और मोह को छोड़ करके जीवन को जीना शुरू कर दिया तो जीवन जब तक रहे, ज्ञानी पुरुष जो आत्मलीन साधक होते हैं, जब तक जीते हैं सुख से जीते हैं, और यहाँ से चले जाने के बाद तो सुख हो, सुख स्वरूप होते ही हैं, क्योंकि उनके पास कोई वासना नहीं, कोई विकार नहीं, कोई तृष्णा नहीं। तो ये जीवन रहते रहते ही संभव है कि अहंता ममता का त्याग किया जाए। और साहब कहते हैं, अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी। हे भाई, अब सावधान हो जाओ, जाने का समय आ गया है, जो करना है कर लो। सदगुरु अभिलाष साहेब जी ने कहा है, निसार बिनस्वर कष्ट भरे, इस जग में है एक सार भजन, अभिलाष तजो अभिमान सभी, कर लो जो करने है आया। जो हम करने के लिए आए हैं वो काम करें, हम यही करने के लिए आए हैं। मानव जीवन केवल इसीलिए मिलता है, एक चांस मिलता है। चौरासी लाख योनियों में एक मानव जीवन की ही खानी है, एक अवसर कि यहाँ पर सारी वासनाओं, आसक्ति, मोह और अभिमान को मिटा करके आत्मलीन हो जाओ और मुक्ति, मुक्त होकर के सदा के लिए दुख रहित हो जाओ। तो ये करने के लिए आए हैं, और ये ना करके फिर हम वही इंद्रिय भोगों में, संसार की चीज़ों को बटोरने में, ये तो अन्य खानियों में सब होता ही रहा। पदार्थों को बटोरना तो और भी प्राणी कर लेते हैं। देखो, चूहा भी कुछ बटोर लेता है ना। अभी अभी फोन आया उधर से, Kaushambi तरफ से, एक ने कहा कि साहब सारे आलू खराब हो गए हैं, चूहा इतना है कि वो खोद खोद के सब उठा ले जाते हैं, काट देते हैं, खा जाते हैं, और खेत का खेत आलू खराब हो गया। घरों में चीज़ें को उठा ले जाता है, अपने बिल में डाल लेता है। कौवा भी बच्चों के हाथ से रोटी छीन करके छिपा देता है, फिर खुद भूल जाता है। चींटियां भी खूब अपने बिलों में घास के दाने बटोर लेती हैं। तो सभी तो अपने ढंग से अपनी ज़रूरत की चीज़ें बटोर लेते हैं। और इंद्रिय भोगों को की बात तो सब भोग ही लेते हैं यथेष्ट, मनुष्य उतना स्वतंत्र भी नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ एक चीज़ है, भजन करने का काम बहुत सरल है और पूरा संभव है। तो सदगुरु का ये वचन जो प्रथम पंक्ति है इस भजन में बहुत मार्मिक है कि अब नर चेतो देहिया बुढ़ानी।
चेतत चेतत उम्र बीत गई, पंथी चकित भय रहिया भुलानी। सबको अभिमान है कि हम चेत रहे हैं, हम जाग रहे हैं, हम जान रहे हैं। ये जानने का अभिमान है। कोई कहता भी है कि भाई सावधान हो, भजन करने के लिए देरी ना करो, परमार्थ की कमाई करो और दुखों को मिटाओ, मोह को मिटाओ। अरे साहब, हम बिल्कुल भजन कर रहे हैं, हमारे मन में कोई मोह नहीं है और एकदम हम अब बस थोड़े दिन में अब आपकी शरण में ही आ जाएंगे। थोड़ा सा बच्चे की दुकान कर दें और पोता हो जाए और नौकरी से रिटायर्ड हो जाएं और फिर आप ही के पास आ जाएंगे। बहुत लोग ऐसे कहते हैं। और रिटायर्ड भी हो गए, पोता भी हो गया, दुकान भी हो गई। अब दूसरा कारण आ गया, साहब अब तो घुटने में दर्द है इतना कि अब आके क्या करेंगे आपके पास, यही तो होगा। तो जब तक जौलो कर डोले पगुचाले तौलो आस न कीजे, कहें Kabir जही चलत न दीसे तासु वचन का लीजे। अरे जब तक शरीर में शक्ति है, हाथ पैर चल रहे हैं, काम कर लो, और नहीं तो जही चलत न दीसे तासु वचन का लीजे। जिसको अपने साथ चलते नहीं देख रहे हो उसको क्या तुम वाणी मात से प्रशंसा कर रहे हो। ये दुनिया की चीज़ों को, ये कुछ काम आने वाली नहीं है। तो चेतने का अभिमान नहीं होना चाहिए, सावधान होना चाहिए, जगना चाहिए। जगह कौन है, शिक्षित कौन है? जिसे हम अंग्रेजी, हिंदी, गणित, विज्ञान या कंप्यूटर या अनेक अन्य चीज़ें जान ले, उसे हम शिक्षित कहेंगे? ये कोई शिक्षा नहीं, ये कोई ज्ञान नहीं। आत्मज्ञान सर्वश्रेष्ठ ज्ञान है और अपने मन को प्रशिक्षित कर लेना ये सबसे बड़ी शिक्षा है। अपने को पहचाने नहीं और अपने मन को प्रशिक्षित किए नहीं, और बस बाहर की शिक्षा में खूब लगे रहे, अपने इंद्रियों को स्ववश किए नहीं, संस्कारों में अपने आप को ढाले नहीं, जो कल्याणदायी संस्कार हैं, विकारी संस्कारों में डूबे रहे तो काम नहीं बनेगा। इसलिए सही चेतना यही है, सही रूप से सही ढंग से जगना यही है कि जो जागल सो भागल हो रमैया राम, और सोवत गैल विगोए हो रमैया राम। जो जगता है वो भागता है। भागने का मतलब घर छोड़ के भागना नहीं, विषय विकारों से, अहंकार ममकार से, देहाभिमान से भागना।
जो साथ नहीं है, जो काम नहीं आने आते हुए दिख रहा है, दूसरों को भी देख ले। हम स्वयं अपने जीवन में अगर नहीं अनुभव कर पाते हैं तो दूसरों को भी देख सकते हैं। कितने बड़े बड़े आए देहाभिमानी और चले गए। जग में बड़े बड़े अभिमानी जैसे गले बतासा पानी, रावण कंस बलि दुर्योधन बेसुमार बाए, देखो कर विचार आए ना। एक से एक बड़े बड़े राजा महाराजा आए, क्रूर लोग भी आए और महादयावान लोग भी आए और सब चले गए। उनकी अपनी कर्म कमाई ही साथ गई। इसलिए हम लोग भी इसी पर ध्यान दें। और चेतने की बात कहें तो साहब ने एक जगह कहा है कि बहुत विवाद है, किसको जगा हुआ कहें, किसको सोया हुआ कहें। जो ये क्योंकि यहाँ सब माने हैं कि हम जाग रहे हैं। जिसके मन का मोह निकल गया, जिसने स्वरूप की पहचान कर ली और जिसने सब तरफ से अपने आप को समेट करके स्वरूप चिंतन में लगाया, सही ढंग से वही जगह है, नहीं कोई जगह होगा नहीं है। क्योंकि जिस जगने से दुख मिट जाए वो काम हुआ नहीं। जगने की बात कहते हैं, अपने को ज्ञानी मानते हैं, लेकिन चीज़ों की हानि में दुखी हो जाते हैं। मनोविकार आकर के हमें हलचल मचा डालते हैं और थोड़े से संयोग वियोग में हम पुल पुल करने लगते हैं। बेटा बेटी, धन, घर, शरीर, रोग व्याधि, ये आदि आदि सब तो संयोग वियोग चलता रहेगा। कौन सदा साथ रहने वाला है? इसलिए इन संयोग वियोग से अप्रभावित रहना यही जागने की पहचान है। और ये सहज नहीं होगा। चीज़ें मिल जाने से, बड़ा घर, बड़ी शिक्षा, बड़ी विद्या और बड़ा परिवार मिल जाने से ये मन की दशा नहीं आती है। ये दशा आती है सत्संग और साधना के बल से, मन की इच्छाओं कामनाओं को मिटाने से। तो चेतत चेतत उम्र बीत गई, पंथी चकित भय रहिया भुलानी। ये पंथी जीव आश्चर्य में पड़ा है कि मैं इतना कर रहा हूं फिर भी दुख नहीं मिट रहा है, और राह भूल गया। जो करना चाहिए वो काम नहीं किया, राह भूले तो है। बड़े पद पर हैं, बहुत ऊंची बाह्य स्थितियां हैं हमारी, लेकिन वही काम कर रहे हैं जो साधारण लोग कर रहे हैं, उल्टा पलटा।
बड़े आलिम व फाजिल हैं, मगर विषयों के वश होकर उसी रास्ते से आ निकले जिधर नादान घिसता है। भ्रम, अंधविश्वास, अज्ञान, मोह की वैसे ही अंधियारी में हम भटक रहे हैं। अगर हम जड़ चेतन के निर्णय को नहीं समझ रहे हैं, आत्मा कहाँ है, अनात्मा कहाँ है, इस बात की सच्चाई को नहीं जान रहे हैं, तो क्या है, भटक ही तो रहे हैं, चाहे जितना पढ़ लिख लें। और आज इस बात को देखा जाए तो अधिकतम लोग, और ज्वलंत उदाहरण है कल का प्राण प्रतिष्ठा का। <laughs> अगर प्राण प्रतिष्ठा से किसी में जीव आ जाता है तो फिर प्राण प्रतिष्ठा कर देना चाहिए सब में। और जो शरीर छोड़ दिए हैं उन वृद्ध बुजुर्गों को या उन सम्मानित लोगों को, उन प्यारे प्यारे बेटा बेटियों को प्राण प्रतिष्ठा कर दें। आइंस्टीन में प्राण प्रतिष्ठा कर दिया जाता, पुनः वो विज्ञान की नई नई खोज आज देते, कितना देते, कितना गजब का ये संसार होता है। और, और न्यूटन आते और, और बड़े बड़े वैज्ञानिक आते। बुद्ध महावीर में प्राण प्रतिष्ठा कर दिया गया होता, सदगुरु कबीर में, नानक में कर दिया गया होता। इस दुनिया में क्या ज्ञान देते कि आज तक वे रहते, और जई बार शरीर छूटता प्राण प्रतिष्ठा हो जाती। लेकिन ये सब केवल ख्वाब है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। संसार में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। तो साहब कहते हैं कि पंथी चकित भय रहिया भुलानी, ये राह भूल गए। राह, सही राह हमें पाने के लिए सही काम करना चाहिए, और वो है तत्व चिंतन। तत्व दो प्रकार के होते हैं, जड़ और चेतन। जड़ के बारे में तो खूब हमने जाना, समझा, पहचाना, अरे खूब भी कहाँ जाने। एक तरफ जड़ की इतनी बारीकियों को जानते हैं कि मिट्टी, पानी, आग, हवा का अध्ययन करके मोबाइल, टीवी और इंटरनेट, सैटेलाइट, ग्रह उपग्रह की और हवाई जहाज आदि आदि बनाए। और एक तरफ इतना भी नहीं तत्व जड़ का चिंतन कर पाए कि जड़ है कि चेतन है, देवी है कि मिट्टी है, मानो तो देव नहीं तो पत्थर तो है ही है। मान लो, यहाँ मानना चलता है, सब जगह मानने से काम नहीं होता। हर चीज को मान लेने से, कोई चीज मान लें किसी चीज को तो वो हो जाएगी क्या? मानो तो गाय नहीं तो पत्थर तो है ही है। ऐसा कोई मानता है? पत्थर को गाय मान करके जाकर दुहने लगे, ऐसा नहीं होता। इसलिए जो है सो मानना चाहिए, यही सत्य है।
हड़वा झुराए गए, चमवा सुखाए गए, नैना सुखाए गए, बहे लागे पानी। ये शरीर की दशा है। चाहे जितना कोई जवानी में चतुर चिकनिया हो, छैल छबीला हो और सुंदर सुंदर, अरे एक समय आता है कितना कोई काला कलूटा ही क्यों ना हो, लेकिन एक अवस्था में सब सुंदर लगने लगते हैं। लेकिन वही महासुंदर जो आज विश्व सुंदर विश्व सुंदरियां समय समय से आती हैं, इनके भी बुढ़ापा आता है। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने, आज से 25 साल पहले जिनको विश्व सुंदरी का खिताब मिला था, उनके फोटो आए थे, उनका वीडियो आया था। वो छिपे रहते हैं, प्रकट नहीं होते हैं अब, क्योंकि उनको स्वयं आज लज्जा लगती है अपना चेहरा दिखाने में, क्योंकि पहले चेहरा दिखाने का ही वो व्यवसाय करते थे और आज चेहरा सूख करके आंखें धंस गई, दांत खोबड़े हो गए और बाल उजले हो गए, नसें मोटी मोटी निकल आई हैं और लड़खड़ाते हैं, तो अब छिपे रहते हैं। लेकिन उनका फोटो आया, देखने पर लगा कि अच्छा ये विश्व सुंदरी रहे होंगे। अरे सबकी यही दशा होनी है शरीर की, इसको कोई बदलाव को रोक ही नहीं सकता है। इसलिए ये तो होना है कि हड्डियां एक दिन सूख जाएंगी और चाम में सिकन आ जाएंगी और आँखों से पानी, बुढ़ापा आ जाता है तो आँख नाक से पानी स्वाभाविक है। आँखों में ऐसा लगता है कि पानी भरा हुआ है पहले से ही, और हाथ कांपते हैं। देखो भगत जी के हाथ बीच बीच में कांपते रहते हैं। बुढ़ापा में यही तो होना है, हम सबकी यही दशा होगी। जो जवान हैं, जो बिना मूछ वाले हैं, ना माने कि हम तो ऐसे हैं, ये तो संसार की ये दशा है। एक जवान चला जा रहा था, मनचला जवान था, सामने से एक बूढ़ा आ रहा था, कमर झुकी हुई थी। उसने देखा और व्यंग करते हुए कहा कि बाबा क्या खोज रहे हो? उसने कहा बेटा जवानी खोज रहा हूँ, सबकी जवानी एक दिन खो जानी है। बूढ़ा आगे बढ़ा, एक दूसरा जवान मिला, उसने कहा कि बाबा ये धनुष कितने में खरीदे हो? शरीर अकड़ जाता है बुढ़ापे में तो धनुष जैसे दिखने लगता है। उसने कहा बेटा ये बिना पैसे के मिल जाता है, जीवित रहोगे तो तुम्हें भी ये धनुष मिल जाएगा। यही है, ये शरीर की दशा है। तो ये इसको कोई रोक नहीं सकता है। पिता पुत्र दो लोग थे, बड़ा उनको जवानी का और देह का घमंड था। पुत्र ने कहा कि मैं अगर पैर पटक दूं तो जमीन से पिचकारी निकलेगी।
पुत्र ने कहा, ये सच्ची घटना है, जवान था तीस साल का, उसने कहा कि अगर मैं ज़मीन पर पैर पटक दूं तो पानी की पिचकारी निकलेगी। और पिता ने कहा कि अगर मैं लाठी मार दूं तो पेड़ ही कोई रोक पाएगा। ऐसा गर्व की बातें बोलते थे। और पुत्र को उसके गर्व, अभिमान, घमंड के कारण उसकी जवानी में ही लोगों ने उसको लाठी से ही पीट डाला, मारा गया। और पिता अपने पचास साल की उम्र में ही लकवा लग गया, अकड़ गया, मुंह टेढ़ा हो गया और बिस्तर पकड़ लिया और थोड़े दिनों में ख़त्म हो गया। क्या कोई गर्व कराए, किसका घमंड यहाँ सदा बना रहता है। पायन भूमि नापते दरिया करते फाल, हाथन पर्वत तौलते तही धरि खायो काल। हाड़ जरे लकड़ी जरे जरे जलावन हार, कौतुक हारा भी जले कासों करूं पुकार। सदगुरु कबीर साहब की वाणियों में वैराग्य भरा हुआ है। बिना वैराग्य के कोई शांति नहीं पा सकता। वैराग्य का मतलब कपड़ा बदलना या घर बदलना नहीं होता है। वैराग्य का मतलब है निर्मोहता, और मोह ही सारे दुखों का कारण है और मोह का त्याग ही सुख का साधन है। गोरखपुर गीता प्रेस से एक पत्रिका छपती थी कल्याण अंक नाम की। तो एक बार उसमें किसी ने प्रश्न किया था कि मन शांत नहीं होता है, तो हनुमान प्रसाद पोद्दार जी उस समय जवाब दिया करते थे, वहाँ के उस समय के संपादक थे। तो उन्होंने कहा कि कि मन शांत करने के लिए वैराग उत्पन्न करो, और वैराग उत्पन्न करने करने के लिए सत कबीर की साखियों को पढ़ो, इससे वैराग बढ़ेगा। तो दूसरे मत पंथ के लोग भी सदगुरु कबीर साहब की याद करते हैं जब मन शांत करने की बात आती है, दुख मिटाने की बात आती है, जीवन को सुखी बनाने की बात आती है, तब कबीर याद आते हैं। जब राजीव गांधी को गोली मारी गई थी, उस समय हमारी बहुत थोड़ी उम्र थी, घर में थे पूर्वाश्रम में। सुबह सुबह रेडियो लगाए और बस यही भजन आने लगा, मन लागो मेरो यार फकीरी में। जब विपत्ति आती है तब फकीरी में मन लगता है। सूचना पहले नहीं आई, भजन पहले आया। उसके बाद दो लाइन गाने के बाद तब बताया गया कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी को गोली मार दी गई। तो हम पहले से मन को लगावें। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय, जो सुख में सुमिरन करे दुख काहे को होए। दुख में भगवान की याद आती है, दुख में परमात्मा राम अल्लाह खुदा गाड की याद आती है। सुख में नहीं, सुख में दुनिया याद आती है, माया मोह याद आता है, धन दौलत भोग विलासिता याद आती है।
इसलिए सुख में ये काम करें। जब सुख में स्वस्थ स्थिति में हमारे मन में ज्ञान विचार का प्रभाव रहेगा, वही जीवन जिएंगे और उसी की निरंतरता बनी रहेगी, तब वही संस्कार बनेंगे और फिर निरंतर उसी का अभ्यास होता जाए तो यही तो है मुक्ति का अभ्यास। जीव को मुक्त नहीं करना है, ये चित्त जो हमारा मन विषयों में फंसा हुआ है उसको उन प्राणी पदार्थों की आसक्ति से मुक्त करना है, बस यही मुक्ति है। हमारा मन जो चिपका हुआ है प्राणी पदार्थों में रात दिन, उसको उधर से हटाना, मुक्ति का मतलब उधर से हटना। नानक साहब से किसी ने पूछा कि मुक्ति क्या है, तब उन्होंने कहा, एक बगीचे में थे तो वहीं पर धान की रोपाई लोग कर रहे थे। उन्होंने कहा कि देखो ये धान वहाँ से उखाड़ करके यहाँ लगा रहे हैं, और वहीं लगा रहता पहले से तो धान ना होता, वहाँ से उखाड़ा गया और दूसरी जगह रोपा गया। इसी प्रकार मन जो विषयों में घुसा हुआ है, प्राणी पदार्थों के मोह में चिपका हुआ है, वहाँ से निकाल लो और आत्मा में लगा दो, और कुछ नहीं करना है, मुक्ति उक्ति और कुछ नहीं है। सदगुरु विशाल साहब ने एक बार कहा, उस समय सदगुरु प्रेम साहब जी, sadguru Abhilash Saheb जी और श्री वासुदेव साहब, श्री बलदेव साहब, कई लोग थे विशाल देव के पास। गर्मी के दिन थे और एक बड़ा सा झोपड़ा था, कुटिया थी, वहीं सब विशाल देव के पास बैठे थे। विशाल देव अपनी खाट पर विराजमान थे और सभी संत गुरुदेव जी और सभी संत नीचे बैठे हुए थे। तो विशाल देव ने बस ऐसे ही कहा, अरे मुक्ति कुछ थोड़े है, सब बिगाड़ देना ही मुक्ति है। तो श्री प्रेम साहेब जी विनोद करते हुए कहते हैं, हाँ साहब सब बिगाड़ दें, ये झोपड़ा को उजाड़ दें और आपकी खाट को तोड़ दें, आपके कपड़े को फाड़ दें, आपके कमंडल को फेंक दें, तो यही सब मुक्ति है। तो कहा अरे हमको बकाओ मत, मतलब हमें बहकाओ मत। तो ऐसा नहीं है कि श्री प्रेम साहब जी समझते नहीं, तो उन्होंने विनोद किया। सब बिगाड़ना, मन में जो हमने बना रखा है ये सब, ये मेरा है, ये मेरा है को हमने बना रखा है और ऐसे बना रहे, मेरा घर, मेरा धन, मेरे बाल बच्चे जैसे हैं प्यारे प्यारे, और जैसे ये उपलब्धियां हैं ये बनी रहें। कब बनी रहेंगी? जो प्यारे प्यारे बच्चे हैं एक दिन उदास हो जाएंगे, हमसे विमुख भी हो जाएंगे। जो हमारा शरीर है हमने मान रखा है, ये एक दिन यही हमें रुलाएगा। जो घर धन है ये क्या बना रहेगा? ऐसे छूटेगा, मिटेगा, बिछुड़ेगा, ये तो होना है। इसलिए बनाए रखने का हठ नहीं, मैं अपने आप में रहूं ये निश्चय होना चाहिए। तो साहब कहते हैं कि ये सब बदलेगा, नैना सुखाए गए बहे लागे पानी। शरीर बदलेगा, बूढ़ा होगा, कमज़ोर होगा और एक दिन आंखों से दिखेगा भी नहीं।
इसलिए जब तक दिख रहा है, देख, जो देखने योग्य है उसको देख लें। अब वो आंख से देखने योग्य नहीं है जिसको देखना है। स्वरूप दर्शन, स्वरूप दर्शन करें। स्वरूप दर्शन आंख से नहीं होता। गुरुदेव जी की वो बात पुनः याद आती है, उनके ग्रंथों में जगह-जगह लिखा है स्वरूप दर्शन करो, स्वरूप साक्षात्कार होना चाहिए, आत्मदर्शन होना चाहिए, जगह-जगह लिखा है। तो बंगाल के एक सज्जन थे, उनका नाम जनार्दन था। उन्होंने ग्रंथ पढ़ा तो ये दर्शन क्या होता है, स्वरूप क्या होता है, तो वे किसी वैष्णव संत से जाकर के पूछे कि महाराज ये ग्रंथ में लिखा है बार-बार स्वरूप दर्शन, आत्मदर्शन, ये आत्मदर्शन क्या होता है? तो उन्होंने कहा कि घर में बैठो, सामने दर्पण रख लो और टीका लगाओ चंदन का, और फिर दर्पण में देखो, जो उसमें दिखे वही स्वरूप दर्शन है।
कितना बढ़िया है।
तो, तो उनको संतोष नहीं हुआ कि ये स्वरूप दर्शन, स्वरूप दर्शन से दुख मिट जाता है, ऐसा दर्शन तो बड़ा सरल है, लेकिन दुख नहीं मिटता।
आसान है।
फिर वे फोन किए, उस समय फोन था तो उनको पता नहीं था कि ये शायद ये लेखक जीवित होंगे कि नहीं, लेकिन जो नंबर था कहीं से मिला तो फ़ोन किए, तब पता चला कि नहीं हैं। तब आए मिलने और आते ही रो पड़े गुरुजी के पास। प्रीतम नगर में उन दिनों रहते थे। तो गुरुजी समझ गए, क्योंकि उनके फ़ोन में जो सूचना आई थी बड़ी भाव विह्वल थे, तो समझ गए कि वही हो सकते हैं। तब बातें हुई, गुरुजी जब बताए तब उनको लगा कि अरे स्वरूप दर्शन मतलब आत्मदर्शन, वो अंदर आत्मा है जिसके रहने से ये शरीर चलता है, जिसके रहने से ये शरीर में सब प्रकार की रौनकता है। ये सब शोभा तेरे, साहब ने कहा है। किसकी शोभा है? ये शरीर किसके कारण चमकता दमकता चलता फिरता देखता सुनता है? आत्मा के कारण। आत्मा है तभी, नहीं तो जवान से जवान व्यक्ति भी आत्मा के निकलते ही बदरूप दिखने लगता है, अशोभनीय और निष्क्रिय हो जाता है, तुरंत सड़न गलन शुरू हो जाती है। आत्मा एक ऐसा पदार्थ है कि उसके रहने से ये हड्डी, मांस, चाम, पस और अंदर में क्या-क्या सब लिवलिवा पदार्थ भरा हुआ है, और वो सौ सौ साल तक सड़ता गलता नहीं, दुर्गंध बदबू नहीं आती है। किसके कारण? उसी आत्मा के कारण। वो निकल गया तो तुरंत प्रतिक्षण उसमें से विकृति शुरू हो जाती है। इसलिए उस आत्मा को हम पहचानें।
टूटही खाट दुआरे पर सोवे, मांगत दूध मिलत नहीं पानी। बूढ़ा व्यक्ति जो भजन नहीं करता है उसकी ये दशा होती है। भजन करने वाला इतनी कमाई कर लेता है कि उसके जीवन में ऐसी कोई परिस्थिति नहीं आती, और आती है तो उसको लगता नहीं है कि कोई दुख है। वो सहज स्वाभाविक सब समझता है कि ये शरीर की दशा है, मेरे ऊपर कुछ नहीं होने वाला है। जो भजन नहीं किया, अपने जीवन को सुधारा नहीं, अपने मन को स्वस्थ किया नहीं, वाणी पर संयम किया नहीं, तो वो जीवन भर तो भोगों में और प्राणी पदार्थों में, देहाभिमान में अब सब तरफ डांट घास बनाए रखा रहा। और जब होता था जिस किसी को बाल बच्चों को डांट देता था, अब बच्चे बड़े हो गए, अपना बूढ़ा हो गया, नौकरी से रिटायर्ड हो गए, अधिकार समाप्त हो गया, घर में किनारे बैठ गए, शरीर भी अब जवाब दे दिया है। अब बच्चे से मांगते हैं कि बेटा पानी लाओ, अच्छा ठीक है पापा लाते हैं। अब फिर दोबारा मांगते हैं तो वो डांट देता है, क्या बेकार में टें टें करते रहते हो, अरे अभी दे देते हैं, काम में हम लगे बैठे थोड़े हैं। यही होगा अंतिम में, यही होता है। और जो पहले से समझदारी रखा है, विचारवान है, वो समय के साथ जीना जानता है। बच्चे बड़े हो गए हैं, अब ये घर के मालिक हो गए हैं, उनका अधिकार है, अब ज़्यादा उनको छेड़खानी ना करो, ज़्यादा उनसे बहुत अब हर चीज़ पर तर्क ना करो, शांत रहेंगे, सहज रहेंगे, अपने ढंग से जिएंगे, तो उनका व्यवहार भी अच्छा रहेगा और उनको कोई कटु कुठार भी नहीं कहता है। और फिर अच्छा जीवन, ज्ञान भक्ति साधनामय जीवन जीने वाले इतना श्रद्धेय हो जाते हैं कि अपने आप वे सबके लिए आदर के पात्र बन जाते हैं। इसलिए पहले से वो काम कर लेना चाहिए। नीति में कहा गया है, चार महीना वर्षा आने के पहले उसकी तैयारी कर लेना चाहिए और बुढ़ापा आने के पहले बुढ़ापे की तैयारी कर लेना चाहिए, मौत आने के पहले मौत की तैयारी कर लेना चाहिए। जो तैयारी नहीं किया है तो फिर उसको तो पछताना पड़ेगा। हर चीज़ तैयारी मांगती है। जैसे कोई नौकरी करना चाहे, बिना तैयारी के नौकरी कर लेगा, पुलिस में भर्ती हो जाएगा। देख सकते हैं, हम तो जगह जगह देखते हैं कि नौजवान लोग कितना सुबह से दौड़ लगाते हैं, कहीं पुलिस की भर्ती की भर्ती होने वाली है तो बहुत मेहनत करते हैं। अध्यापक बनने की तैयारी वाले कितना पढ़ाई करते हैं। किसी को घर में शादी विवाह कोई फंक्शन करना है तो कितना महीने से तैयारी होती है। और हमने अपने जीवन की कोई तैयारी ही नहीं किया, भजन भक्ति शांति, और आने वाला है वो महाप्रयाण का दिन, उसकी तैयारी ही नहीं, अचानक फिर खट से वो समय आएगा, शरीर असमर्थ हो जाएगा और फिर चलना फिरना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, फिर तो रोना होगा।
इसलिए वो दिन को याद करें, करो रे बंदे वा दिन की तदबीर। जब यम राजा आन पड़ेंगे नेक धरत नहीं धीर। अमुगरिन मार के प्राण निकासत नैनन भरी हैं नीर। भवसागर एक अगम पंथ है, जल बाढ़ है गंभीर। नाव न बेरा लोग घनेरा, केवट हैं बेपीर। घर तिरिया अर्धंगी बैठी मात पिता सुतबीर। माल मुलुक को कौन चलावे, संग न जात शरीर। कहें कबीर नर अब से चेतो, माफ हो तकसीर। करो रे बंदे वाह दिन की तदबीर। उस दिन की याद करना चाहिए हमें। आगे साहब कहते हैं कि मांगत दूध मिले नहीं पानी। दूध मांगते हैं, पानी भी नहीं मिलता है। ये दुनिया में यही तो होना है। काहे को मांग रहे हैं? पहले तो इस बात का ध्यान देना चाहिए, काहे को मांग रहे हैं? जो सहज सहज मिले सो माल मलीदा, मांगे मिले सो पानी। और कहें कबीर वाह रक्त सम जामे खींचा तानी। सहज जो मिले उसमें संतुष्ट रहें। बुढ़ापा में बहुत इच्छाएं नहीं दौड़ाना चाहिए। जो बूढ़ा बूढ़े लोग बुढ़ापा में कहते हैं, अरे बहुत तुम बढ़िया भोजन नहीं बनाती हो, स्वाद ही नहीं आता है, पहले हम खाते थे, हमारी माँ बनाती थी या पत्नी बनाती थी तो बड़ा स्वादिष्ट लगता था, अब आज तो पता नहीं तुम क्या बना के धर देती हो। कभी प्रशंसा नहीं बहुओं की, और कभी प्रसन्नतापूर्वक संतोष से खाए नहीं, तो धीरे से बहू भी सोचती कभी प्रसन्नता प्रशंसा तो मिलनी नहीं है, बना के धई दे उबाल के, बुढ़ऊ जैसे खाना होगा खा लेंगे। <laughs> अब वो दूसरों का दोष देते हैं, अपनी जीभ का दोष नहीं देते हैं। ये नहीं कहते हैं कि पहले हम इतना दौड़ लेते हैं, आज नहीं दौड़ पाते, पहले इतना देख लेते थे, आज इतना नहीं देख पाते। हाँ, ये कहते हैं पहले हम हमें बहुत स्वाद आता था, खाते थे, आज क्यों नहीं। दूसरे का दोष, भोजन बनाने वाले का। अपनी जीभ भी तो बूढ़ी हो रही है, उतना स्वाद लेने में भी तो असमर्थ हो रही है। इसलिए पुराना समय से अपने को जोड़ना नहीं चाहिए, नहीं तो उसका जवाब बाहर से मिल जाएगा। एक सज्जन थे, उन्होंने अपने बेटे से कहा कि बेटा तुम पढ़ते नहीं हो, और तुम्हारे उम्र में जब पंडित जवाहरलाल नेहरू पढ़ते थे तो स्कूल में फर्स्ट क्लास आते थे। तब बच्चे ने भी जवाब दे दिया कि पापा आप भी, आपकी उम्र में जब पंडित जवाहरलाल नेहरू थे तो प्रधानमंत्री थे, आप क्या हैं? तो चुप हो गए वे। <laughs> <laughs> तो ये समय के हिसाब से हमें जीना आना चाहिए। बुढ़ापे को कैसे हमें जीना चाहिए, जवानी को कैसे जीना चाहिए, ये समय के नब्ज को पहचानना तो आना चाहिए। गुरुदेव जी ने एक बार आपसे कहा था, समय की नब्ज को पहचानना चाहिए। समय बदलता है, स्वार्थ बदलता है और प्रेम बदलता है। इसलिए समय की नब्ज को पहचानना आना चाहिए हमें। हम पहचान ही नहीं पाते हैं। पहचाने, ये जीवन को संभल संभल करके जिया जाएगा तभी हम सुखी हो पाएंगे, नहीं तो ये धन रुपए पैसे पद अधिकार काम नहीं आते हैं और हमें जीवन ही हमें रौंद के रख देता है। कहें Kabir सुनो भाई साधो, जिभिया ऐठ गए आवे नहीं बानी। एक समय आएगा, बहुत सरल शब्द हैं। सदगुरु कहते हैं कि एक समय आएगा कि जीभ से आवाज़ नहीं आएगी और हम कुछ कह नहीं पाएंगे। इसलिए पहले से भजन करो मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। जीभ से गूंगे हो जाओगे, भजन तुम गा नहीं पाओगे। भजन गाओ मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। एक बूढ़ा था, उसके चार लड़के थे। असमर्थ हो गया, बीमार था, बोलना बंद हो गया था। डॉक्टर बुलाए गए, दवाई दी गई, कुछ बोलना शुरू हुआ। गांव के लोग भी देखने आ गए। जीवन भर धन कमाया, धन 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 करते करते निधन किनारे आ गया। तो लोगों ने कहा कि सेठ जी अब तो जा रहे हो, जाते जाते कुछ दान पुण्य करते जाओ, अब तो कुछ अपने नाम से परमार्थ की कमाई करते जाओ। तो सेठ ने भी सोचा कि सच कह रहे हैं, अब तो जाने का समय आ गया और अब तो जीवन भर तो कभी कुछ नहीं किया, अब तो मैं कुछ दान पुण्य कर लूं। तो उन्होंने संकेत किया कि दीवार में गड़ा हुआ है धन और निकाल करके मेरे नाम से कुछ सेवा करो। लड़के वहीं खड़े थे, वो समझ गए कि पिताजी धन के बारे में बता रहे हैं कि कहाँ है। तो वो बात बनाते हुए कहते हैं कि पिताजी कह रहे हैं कि सारा धन तो ये मकान बनाने में खर्चा हो गया, अब कहाँ से दान पुण्य करूं। अब बूढ़ा सुन करके बेचारा अब कुछ ना कह सका। यही होगा। इसलिए समय के साथ हमें जीना आना चाहिए। पहले से जो करना है कर लें, बुढ़ापा के भरोसे ना रहें। लोग यही कहते हैं ना, जब कोई नौजवान संतों की संगत करने लगता है तो कहते हैं अभी से, अभी से तुम्हें बुढ़ापा आ गया है, अभी मौज शौक का समय है, भजन तो बुढ़ापे में किया जाता है।
sadguru Abhilash Saheb जी के लिए यही हुआ था। जब वे अपनी 21 वर्ष की उम्र शुरू हुई थी, आ गए थे गुरुदेव जी के पास बड़हरा आश्रम में, तो कुछ कारणवश पाँच छः महीने के बाद वापस जन्मभूमि जाना पड़ा था। तो एक ठाकुर साहब आए और कहा कि अभी से भजन करने का समय, अभी से क्यों चले गए? तो गुरुदेव जी ने पूछा कब करना चाहिए? कहा ये बुढ़ापे में करना चाहिए। तो गुरुदेव जी ने कहा कि आपकी कितनी उम्र हो गई? तो वे चुप हो गए, वो बूढ़े हो गए थे। तो गुरुदेव जी ने यही उनका कथन का संकेत था कि आप तो बूढ़े हो गए हैं, चलिए आप, लेकिन फिर चुप हो गए। तो बुढ़ापे के भरोसे ना रहें कि बुढ़ापा में करेंगे। उस समय शरीर से कुछ सेवा करना, बैठ पाना, संयम कर पाना, सुन पाना, देख पाना, पढ़ पाना, यही कठिन हो जाएगा। अपना गुजारा करना, फिर गुरुजनों के पास जा कर के कभी उनके कपड़ा धोना पड़े, उनके यहाँ बर्तन मांजना पड़े, झाड़ू लगाना पड़े, भोजन बना के खिलाना पड़े, तो क्या कर पाएंगे? इसलिए समय रहते जवानी में भजन भक्ति करना चाहिए। लेकिन चलो बीत गया किसी का समय, तो ना सोचे कि अरे अब जवानी में नहीं किए तो अब बुढ़ापा में क्या करें। नहीं, जब से जागे तबे से सवेरा। अब ज़्यादा देर हो गई है, सुबह उठने में हमें देरी हो गई, दस बज गए, तो अब पड़े ही रहें, अरे अब तो दस बज गए, अब क्या उठना। नहीं, उठें, देरी हो गई तो भी। इस प्रकार से सदगुरु कबीर साहब का ये बहुत सरल भजन है, इसी पर थोड़ी सी कुछ चर्चाएं की गई। सरल इसके वचन थे जो हमारे जीवन में घटित घटनाएं समाज में देखी जाती हैं, हम सबके भी ऊपर घटती हैं, इसका मनन करें और अपने अपने जीवन में इसका उपयोग करते हुए साधन भजन की ओर हमारी यात्रा हो। और जैसे जैसे दिन बीतें वैसे वैसे हमारे दुख बीतें। लेकिन अगर भजन नहीं करेंगे, सावधानी नहीं रखेंगे, तो जैसे जैसे दिन बीतते हैं वैसे वैसे दिन बढ़ते हैं। दुख बढ़ना नहीं चाहिए। जिंदगी में बुढ़ापा हमारा अनुभवों का भंडार है और जीवन भर अनेक अनुकूल प्रतिकूल संयोग वियोग, जन्म मृत्यु और अपने पराये निकट दूर सब कुछ देखे और सब कुछ की वियोगशीलता को देखते हुए इतना सारा अनुभव का खजाना हो जाता है जीवन, तब तो और बड़ा सरल हो जाना चाहिए भजन भक्ति करना। लेकिन जब जागेंगे नहीं, जब अंदर में विवेक वैराग्य निष्कामता का फिल्टर रखेंगे नहीं, तब तो सब में से केवल संस्कार कूड़ा कचड़े के ही छान छान के अपने पास रखते हैं। इसीलिए तो भजनहीन बूढ़ा और ज़्यादा मोही, हठी और कुसंस्कारी और लोभी हो जाता है।
क्योंकि जीवन में रात दिन वही किया है। इसलिए बुढ़ापे में निष्कामता, शांति, प्रसन्नता, त्याग, अनासक्ति, ये हमारे जीवन में रग रग में समा जाना चाहिए। और जो इसकी कमाई करता है वही का जीवन सफल होता है, और अंत भला तो सब भला। इसलिए यह काम हम सबको शौक से करना चाहिए। बस बोलिए सद्गुरुदेव की जय। परम पूज्य साहेब जी विराजमान हैं, आपसे विनम्र निवेदन है कि अपने ज्ञान गंभीर विचारों से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें। साहेब।